Hello everyone, welcome back to Organise Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो Directorate of Education GNCT of Delhi की तरफ से 21 सितंबर 2021 के लिए मैथ्स की Worksheet है, Worksheet नंबर 75, क्लास थ्री की ये Worksheet है। इससे क्या होगा कि बच्चे कंस्ट्रक्ट और यूज़ कर पाएंगे मल्टीप्लिकेशन के फैक्ट, जो गुणा के फैक्ट होते हैं उनको यूज़ कर पाएंगे। यहाँ सभी बच्चे अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने टीचर का नाम लिखेंगे। तो ये एक नीचे हम हमें चित्र पहेली दी गई है। दिए गए चित्रों को एक जैसा बनाने की कोशिश की गई थी, परंतु बनाते समय चित्र में कुछ गलतियाँ हो गई हैं। आप किन्हीं चार गलतियों को ढूंढकर अपने अध्यापक या अध्यापिका के साथ साझा कीजिए। तो ये चित्र था, इस जैसा ही एक दूसरा चित्र बनाने की कोशिश की गई, लेकिन उसमें कुछ गलतियाँ हो गई, वो गलतियाँ हमें बतानी है। जैसे यहाँ पे ये बादल है, यहाँ ये नहीं है, ये है तो ये नहीं है, यहाँ पे ये है, ये नहीं है यहाँ पे। तो अब हम पढ़ते हैं पार्क की पगडंडी। बहुत दिनों तक ललित ने पगडंडी की टाइलों पर छलांगें लगाकर खूब मज़े किए। तो उसने पगडंडी की टाइलों पर छलांग लगा लगाकर बहुत मज़े किए। एक दिन तेज़ बारिश होने के कारण वह पार्क में खेलने नहीं गया, तो उसने सोचा क्यों ना मैं अपनी कॉपी में छलांगें बनाऊं। तो एक दिन बहुत ज़्यादा तेज़ बारिश हो रही थी, जिसकी वजह से क्या है वो पार्क में खेलने नहीं गया। तो उसने क्या किया कि मैं अपनी कॉपी में ही छलांगें बनाने की सोची, ठीक है। उसके तो 24 नवंबर तक पहुंचने के लिए ललित ने पहले एक बार में तीन संख्याओं की छलांग बनाई और फिर एक बार में चार संख्याओं की छलांग बनाई। तो क्या किया उसने, पहले 24 यहाँ तक, ये ज़ीरो था, यहाँ से 24 तक पहुँचने के लिए पहले उसने तीन छलांगों की क्या की, तीन संख्याओं की छलांग बनाई। उसके बाद उसने क्या किया, उसने चार जो संख्याएं थी उनकी छलांगें यहाँ पे बना लगाई 24 नवंबर तक पहुँचने के लिए। तो आप भी बताइए तीन और चार संख्याओं की कितनी कितनी छलांगें लगाने पर आप 24 पर पहुंचेंगे। तो कितनी छलांग लगाने की, तीन तीन की अगर हम और चार की छलांगें लगाएं तो कितनी छलांगें लगाने पर 24 तक पहुंचेंगे। तो ये जैसे ज़ीरो से तीन हो गया, फिर तीन से छः हो गया, फिर छः से नौ, नौ से बारह, बारह से पंद्रह, पंद्रह से अठारह, अठारह से इक्कीस और फिर ये इक्कीस से चौबीस। तो कितनी छलांगें हो गई ये, एक दो तीन चार पाँच छः सात और ये आठ। तो तीन संख्याओं को कितनी बार किया, आठ बार। तो आठ बार तीन संख्याओं की छलांग से हम चौबीस तक पहुंचेंगे। अब चार की अगर बात की जाए तो चार, फिर चार से चार अगले चार जाएंगे तो आठ, आठ से अगले चार जाएंगे तो बारह, बारह से अगले चार जाएंगे तो सोलह, सोलह से अगले चार जाएंगे तो बीस और बीस से अगले चार जाएंगे तो चौबीस। कितनी हो गई फिर ये, एक दो तीन चार पाँच और ये छः। छठे बार छलांग लगाने पर चौबीस तक पहुंच जाएंगे। तो छः बार चार संख्याओं की छलांग से चौबीस तक पहुंच गए। अब आप अपनी कॉपी में पाँच संख्याओं की छलांग लगाकर चालीस तक पहुंचिए। तो ऐसे ही आपको क्या करना है, अपनी कॉपी में पाँच संख्याओं की छलांग लगाकर कितने तक पहुंचना है, आपको चालीस तक पहुंचना है।
आपने कितनी बार छलांग लगाई? तो ये आपको लिखना है कि ये कितनी बार छलांग लगाई। तो ये देखो हमने ज़ीरो से स्टार्ट किया और यहाँ पाँच तक हमने छलांग लगाई। फिर पाँच के बाद फिर पाँच लगाएँगे तो दस, फिर पाँच लगाएँगे तो पंद्रह, फिर पाँच लगाएँगे तो बीस, फिर पाँच लगाएँगे तो पच्चीस, फिर पाँच लगाएँगे तीस, फिर लगाई पैंतीस और फिर पाँच लगाने पर हम चालीस तक पहुँच गए। तो कितनी छलांगें हुई? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। तो हमने कितनी छलांगें लगाई पाँच संख्याओं की, जिससे हम चालीस तक पहुँचे आठ। अगर आप अपनी छलांगों को लिखेंगे तो कुछ इस तरह लिखेंगे। तो हम छलांग जो लिखेंगे वो किस तरीके से लिख सकते हैं? एक बार पाँच संख्याओं की छलांग कितनी हुई? पाँच। क्या हम हर समय बार लिखने की जगह गुना का चिन्ह का प्रयोग कर सकते हैं कुछ इस तरह? तो हम बार बार जो है उस संख्याओं को लिखने की बजाय हम क्या करेंगे? गुना का चिन्ह प्रयोग करेंगे। किस तरीके से हम वो उसको प्रयोग कर सकते हैं वो हम प्रयोग तो हमने इसको कैसे लिखा? चार जो है को पाँच से जब गुना किया तो पाँच चार को पाँच संख्याओं की छलांग लगाए तो हम कितने पर पहुँच गए? बीस पर। तो क्या आप चालीस तक की छलांगें इसी तरह पूरा करेंगे? तो हमें चालीस तक की छलांगें इसी तरह पूरा करनी है। जैसे एक बार पाँच संख्याओं की छलांग कितनी हो गई हमारे पास? पाँच। दो बार पाँच संख्याओं की छलांग कितनी हो गई? दस। तीन बार पाँच संख्याओं की छलांग कितनी हो गई? पंद्रह। तो चार बार पाँच संख्याओं की छलांग लिखने के बजाय हमने क्या किया कि चार को पाँच से गुना कर दिया, यानी कि चार गुना पाँच कितना हो गया हमारे पास? बीस। फिर अगली बार हम पाँच बार की लिखेंगे तो संख्याओं की छलांग तो पाँच को पाँच से गुना कर देंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा? पच्चीस, जैसे ये लिखा हुआ। फिर छः बार संख्याओं को लिखेंगे तो छः को पाँच से गुना कर देंगे, यानी कि छः पंजे तीस। सात को गुना करेंगे किससे? पाँच से, यानी कि सात पंजे पैंतीस। और फिर सात के बाद अगला नंबर क्या है? आठ। आठ को किससे करेंगे? पाँच से, तो आठ पंजे चालीस। तो इस तरीके से क्या है, हम अपने चालीस छलांगों तक पहुँच जाएँगे। तो इसी तरह से नीचे दिए गए प्रश्नों को पूरा करना है। तो ये भी जो नीचे प्रश्न दिए गए हैं हमें, इसको हमें पूरा करना है। तो ये जैसे हमें दिया गया है गुना तीन बराबर तीस, तो कितनी बार तीन को कितनी बार हम गुना करते जाएँगे कि हम तीस तक पहुँच जाएँगे। तो उसके लिए पहले हम स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे हमने वन से स्टार्ट किया, वन को थ्री से किया हमें मिला थ्री, फिर टू को थ्री से किया हमें मिला सिक्स, फिर थ्री से थ्री को किया तो हमें मिला नाइन, फिर फोर से थ्री को किया हमें मिला ट्वेल्व, इसी तरीके से फाइव को और थ्री को किया फिफ्टीन, सिक्स को थ्री को किया एटीन, सेवन को थ्री को किया ट्वेंटी वन, फिर एट को और थ्री को किया ट्वेंटी फोर, फिर नाइन को और थ्री को किया ट्वेंटी सेवन, और लास्ट में जब टेन को हम थ्री से करेंगे, यानी कि दस बार संख्याओं को की छलांग लगाएँगे तीन बार, तो वो कितना आ जाएगा हमारे पास तीस। तो यहाँ पे हम कितना लिखेंगे दस, तो दस गुना तीन बराबर तीस। ऐसे ही फिर ये हमारे पास अगला जो दिया गया है ये वाला है, इसमें भी हम ऐसे ही एक से शुरू करेंगे। एक को चार बार किया चार, दो को चार बार किया आठ, तीन को चार बार किया बारह, चार को चार बार किया सोलह, पाँच को चार बार किया बीस, छः को चार बार किया चौबीस और सात को चार बार किया तो अट्ठाईस। तो हमें अट्ठाईस कब मिल रहा है? जब हम सात बार चार संख्याओं की छलांग लगाएंगे। तो सात को चार से गुना करेंगे तो हमें अट्ठाईस मिलेगा। अब अगला आता है, ये किस किससे करेंगे ये वाला? पाँच से पाँच बार किस चीज़ की छलांग लगाएंगे कि हमें पैंतालीस मिले। तो पहले हमने किया एक की पाँच बार लगाई तो हमें मिला पाँच, दो की पाँच बार लगाई तो दस, तीन की पाँच बार लगाई तो पंद्रह, चार की पाँच बार लगाई तो बीस, पाँच की पाँच बार लगाई तो पच्चीस, छः की पाँच बार लगाई तो तीस, सात की पाँच बार लगाई तो पैंतीस, आठ की पाँच बार लगाई तो चालीस और जब हमने नौ की पाँच बार लगाई तो हमें कितना मिला? पैंतालीस। तो यानी कि हमें यहाँ पे कितना करना पड़ेगा? नौ। नौ को जब हम पाँच बार छलांग लगाएंगे तो कितनी मिलेगा हमें? पैंतालीस। ऐसे ही ये वाला लास्ट वाला दिया हुआ है, इसमें हमें कितनी बार दो छलांगे लगानी पड़ेगी कि हमें सोलह मिले? तो हमें एक को दो से किया तो दो, दो को दो से किया तो चार, तीन को दो से किया तो छः, चार को दो से किया तो आठ, पाँच को दो से किया तो दस, छः को दो से किया तो बारह, सात को दो से किया तो चौदह और आठ को जब हम दो से करेंगे तो हमें कितना मिलेगा? सोलह। तो हमें कितनी बार ये छलांगे लगाने की ज़रूरत पड़ी? आठ छलांगों को हमने दो बार लगाया तो हमें कितना मिला? सोलह। अब अभिभावकों के लिए एक सुझाव रहेगा कि बच्चों के साथ मिलकर ऐसे जानवरों की सूची बनाइए जो कूद कर चलते हैं। आप बच्चों के साथ ऐसे जानवरों की सूची बना सकते हैं जो कूद कर चलते हैं। और साथ साथ कोरोना से बचने के लिए कोविड नाइन्टीन के विरुद्ध लड़ाई में सुरक्षित रहने के लिए सभी को मास्क पहनना है। आशा आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।